चुनाओ कर्मियों को नहीं आने से ग्राम विकास समीती गठन रद ग्रामिनों में जन आकरोज तीन लोग घायल हमारे संबादाता विवेक चौबे की रिपोर्ट कांडी परखंड के चेतर के अंतरगत ग्राम पंचायत लमारी कला में ग्राम विकास समीती के गठन को लेकर भारी संख्या में ग्रामिन उपस्थित हुए जबकि चुनाव कर्मी आये ही नहीं चुनाव कर्मियों को नहीं आने से लोगों में काफी आकरोज दिख रहा था मुकिया गीता देवी के पुत्र संतो सिंग के द्वारा पंचायत भवन में ताला जड़ दिया गया इसके विरोध में आकरोशित ग्रामिनों ने रबिंद्र चंदरबंसी के नेतरित में मुक्य सड़क पर बैठ कर घंटो सड़क जाम कर दिया दोनों तरफ गाडियों की लंबी-लंबी कतारे लग जाने से काफी मुस्किलों का सामना करना पड़ा सड़क जाम की सुचना मिलते ही इंस्पेक्टर विस्वनात रायवो कांडी थाना के एस आई महंद्र कुमार पासवान ने दल बल के साथ पहुँचकर आकरोसित ग्रामिनों को समझा पुझा कर सड़क से जाम हटाया बताते चले कि पुलिस को पहुचने के पूर्ब सड़क जाम कार्च करता हों के साथ कुछ लोगों द्वारा मारपीट किये जाने से तीन लोग घायल हो गए खायल मोतिया देवी, गरीबा रजवार, भंगी रजवार ने बताया कि मुखिया गीता देवी के पुत्र दिलिप सिंग, संतोस सिंग वो दसरत पासवान के द्वारा पेरामी से पीटा गया सलक जाम की सुचना मिलते ही विडियो गुलाम समदानी द्वारा बिपियो आलोक राज पहुँच कर लोगों से आगरह करते हुए 18 जुन को चुनाव का समय निर्धारित किया इस परकार चुनाव कर्मियों के नहीं आने से ग्राम विकास समीती का गठन रद हो गया मौके पर मुखिया गीता देवी, मुखिया पती, लालेशवर सिंग, संभु पास्वान, रमेश पास्वान, बिनोत साव, मिथुन, रितेश, चंपा, मीना, रानी, रवेंदर सहित, काफी संख्या में ग्रामिन उपस्थित थे धन्यवाद